फ्रेंड्स, हमारा ड्रोन बनकर रेडी हो चुका है और अब बारी आती है ESC Calibration की। सो आप लोगों के माइंड में एक सवाल होगा कि क्यों हम ESC Calibration करते हैं, ये क्यों ज़रूरी है। ये इसीलिए ज़रूरी है फ्रेंड्स क्योंकि हमारी जो ड्रोन की मोटर्स है उसमें एक साथ पावर सप्लाई मिलना बहुत ही ज़रूरी है। और एक साथ पावर सप्लाई मिलने की वजह से क्या होता है कि वो एक साथ मूव होती है, रन होती है और काफ़ी ईजीली हमारा ड्रोन टेक ऑफ होता है। अदरवाइज हमें बैरियर या फिर प्रॉब्लम देखने मिलता है। सो, इसीलिए हम ESC Calibration करते हैं। ESC Calibration से क्या होगा कि हमारी जो ड्रोन की मोटर है उसमें एक साथ पावर सप्लाई मिलेगा प्रॉपर तरीके से, प्रॉपर वे में। सो, मैं आपको ये बताऊंगा किस तरीके से चारों भी ESC को एक साथ कैलिब्रेट करें Transmitter और Flight Controller की हेल्प से। लेकिन इससे पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रहा हो तो इसे लाइक कीजिए। अगर आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हो तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए फ्रेंड्स, ताकि आपको यहाँ पे इसी तरीके के कंटेंट देखने मिले। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा Transmitter है। यह है Transmitter का थ्रॉटल स्टिक। हमें थ्रॉटल स्टिक को हाईएस्ट पोजीशन पे लेके जाना है। सो, यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने थ्रॉटल स्टिक को हाईएस्ट पोजीशन पे कर लिया है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे मैंने K K two point one point five flight control का यूज़ किया है। सो, यहाँ पे चार स्विचेस अवेलेबल है। ये वाला जो स्विच है ये फर्स्ट है और ये लास्ट है। सो, हमें फर्स्ट और लास्ट स्विच को प्रेस करना है। फर्स्ट और लास्ट स्विच को एक साथ प्रेस करना है कुछ इस तरीके से। सो, हमें फर्स्ट और लास्ट स्विच को प्रेस करके रखना है और हमें अब ड्रोन को पावर सप्लाई देना है बैटरी की हेल्प से। सो, हमने ड्रोन को पावर सप्लाई दे दिया, स्विच हमारा प्रेस किया हुआ है। अब हम Transmitter का जो स्विच है वो ऑन करते हैं पावर सप्लाई वाला। सो, हमने Transmitter को पावर सप्लाई दिया। अब हम धीरे धीरे इसे रिलीज करते हैं। हमें थ्री टाइम बीप आएगा, वन टाइम, हमें थ्री टाइम बीप साउंड सुनाई देगा फ्रेंड्स। कभी कभी थ्री टाइम्स होता है बट कभी कभी नहीं होता है। बस हमें धीरे धीरे इसे रिलीज़ करना था। आप यहाँ पे देख सकते हैं हमारा जो, यहाँ पे आप जैसे कि देख सकते हैं जो हमारा चारों भी जो ESCs है वो कैलिब्रेट हो चुके हैं फ्रेंड्स। यहाँ पे हमारी जो चारों भी ESCs है वो कैलिब्रेट तो हो गई है फ्रेंड्स, लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि थ्री टाइम बीप हमें सुनाई देता है, बीप साउंड, लेकिन इस बार इस केस में हमें बीप साउंड नहीं सुनाई दिया है। थ्री टाइम हमें बीप साउंड सुनाई देता है। ये जो हमें थ्रॉटल स्टिक है ये धीरे धीरे रिलीज करना होता है नीचे। सो, कुछ इस तरीके से ये ESC Calibration किया जाता है। लेकिन ये ESC Calibration हो गया है।